ये देखिए, मैंने बिल्कुल कोई मेकअप नहीं लगाया हुआ है बिकॉज़ मैंने अभी अपना weekly skin care routine follow किया है। यकीन मानिए स्किन इतनी ज़्यादा ग्लोइंग लग रही है और टच करने पे ऐसे बेबी सॉफ्ट लग रही है कि मुझे ज़रूरत ही नहीं पड़ी कि मैं कोई मेकअप लगाऊं। रब करके दिखाया, ये देखिए कोई मेकअप नहीं है, कुछ भी नहीं है। Hey guys, welcome to Anu Amaya skin care और मैं हूं अनु।
आज मैं आपके साथ अपना weekly skin care routine share करने वाली हूँ।
जो मैं विंटर्स में फॉलो करती रहती हूँ। आपको सिर्फ करने हैं दो स्टेप फॉलो और आपको मिलेगी चमकती दमकती स्किन, ड्राइनेस का पता नहीं चलेगा, स्किन पूरी तरह से ग्लो करेगी। अगर बहुत ज़्यादा डल हो गई है, ब्लैक दिखने लगी है, तो उस पर भी ये मैजिकल असर करता है। मीन्स आप वीक में इसको अप्लाई कर लीजिए, उसके बाद पूरे सप्ताह आपको फ्री रहना है, कोई टेंशन नहीं। लेकिन हाँ, पानी खूब सारा पीजिए, सनस्क्रीन का इस्तेमाल ज़रूर करिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अगर वीडियो आपको ज़रा भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ एक लाइक they दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलते रहे। सो फ्रेंड्स, इन टू स्टेप्स में सबसे पहले हम अपने लिए बनाएंगे एक स्क्रब। स्क्रब बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। नॉर्मली आप करते क्या हो, अपनी स्किन को फेस वॉश कर लेते हो, मॉइस्चराइज कर लेते हो, कभी-कभी टोनर भी इस्तेमाल कर लेते हो, लेकिन स्क्रब स्किप कर देते हो। स्क्रब बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और विंटर्स में तो और ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। हमारी स्किन पे डेड स्किन सेल्स इकट्ठा हो जाती है, वो ऐसे देखने में तो पता नहीं चलता है, लेकिन हाँ, उससे आपका जो फेस है, आपकी जो बॉडी की स्किन है वो थोड़ी सी डल हो जाती है, ग्लो चला जाता है। ऐसे में बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है स्किन को एक्सफोलिएट करना और ये काम करता है स्क्रब। तो चलिए देखते हैं ये स्क्रब हमको किस तरह से प्रिपेयर करना है। इसके लिए हमको लेना है सबसे पहले एलोवेरा जेल। विंटर्स में मैं पहले ही कह चुकी हूँ, मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट है ये। ये आपकी स्किन को हाइड्रेट कर देता है, दाग धब्बे हटाने का काम करता है। साथ ही साथ अगर आप इसका रेगुलर इस्तेमाल करते हो तो आपको पिंपल्स और एक्ने की प्रॉब्लम से भी छुटकारा मिल जाता है। मीन्स एलोवेरा एक बहुत मज़े का इंग्रेडिएंट है, लेकिन हाँ, मेक श्योर कि आपको सूट करता हो। अगर आपको बाई चांस सूट नहीं करता है तो आप एलोवेरा की जगह पे कर्ड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। जो सेकेंड इंग्रेडिएंट हम इसमें ऐड करेंगे वो है कॉफ़ी पाउडर। आपके पास जो है, जिस ब्रांड का है, आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हम वन टेबल स्पून से थोड़ा सा कम ही इस्तेमाल करेंगे। ये हमारी स्किन को अच्छी तरह से एक्सफोलिएट कर देता है, साथ ही स्किन को ग्लोइंग बनाता है, आपके कलर कॉम्प्लेक्शन को इन्हेंस करता है, आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा ग्लोइंग नज़र आती है और साथ ही रंग बहुत ज़्यादा खिला खिला नज़र आता है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। याद रखिए, आप जब इसको प्रिपेयर करते हैं तुरंत इसको लगाना है, बना के नहीं रखना है। अगर आप इसको रख देंगे, जो इसमें कॉफ़ी के ग्रेनुअल्स हैं वो पूरी तरह से मेल्ट हो जाएंगे, तो वो एज ए स्क्रबर उतना अच्छा काम नहीं करेगा।
अब हमको ये फेस पे लगाना है। फेस पे, नेक पे इवनली लगा लीजिए और कम से कम एक से दो मिनट के लिए उसको हल्के हाथों से मसाज देना है। बहुत तेज रगड़ना नहीं है कि आपकी स्किन पे रैशेज हो जाएं, हल्के हाथों से करना है। जैसा मैंने बताया एक से दो मिनट के लिए कर लीजिए। उसके बाद तकरीबन चार से पाँच मिनट तक इसको आप फेस पे ऐसे ही लगाने दीजिए। फिर आप नॉर्मल पानी से फेस वॉश कर सकते हैं। मैंने फेस वॉश कर लिया है, आप ग्लो देख सकते हैं। मीन्स मैंने सिर्फ एक स्टेप फॉलो किया है और चेहरे के आप ग्लो देखिए, है ना, नज़र आ रहा है ना। हालांकि मैं फ़ोन से वीडियो शूट करती हूँ तो एग्जैक्ट जो मैं दिखाना चाहती हूँ वो आ नहीं पाता है, बिकॉज मेरे पास महंगा कैमरा नहीं है। लेकिन हाँ, फिर भी डिफरेंस विजिबल है। ये हमारा फर्स्ट स्टेप कंप्लीट होता है। याद रखिए ये वीक में आपको सिर्फ एक बार करना है। ज़्यादा अगर आप इस्तेमाल करते हो तो आपकी स्किन में ड्राइनेस आने लगती है। अब बढ़ते हैं सेकंड स्टेप की तरफ। अब हमको अपने लिए एक फेस पैक प्रिपेयर करना है। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले लिया है चावल का आटा। ये आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा, लेकिन बाई चांस आपके पास नहीं है तो आप करिए क्या, चावल को वॉश कर लीजिए, धूप में सुखा लीजिए। उसके बाद आप मिक्सर में डाल के इसको अच्छी तरह से ग्राइंड कर दीजिए और इसको छन्नी की सहायता से छान लीजिए। बस हमारा चावल का आटा तैयार है। चावल का आटा रंग निखारने का काम करता है। कोरियन स्किन केयर में, जापानीज़ स्किन केयर में इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है और उनकी स्किन तो आपने देखी होगी, ऐसा लगता है उनकी ना तो एज का पता चल पाता है और बॉय हो या गर्ल हो, सबकी स्किन इतनी ज़्यादा ग्लोइंग होती है, इतनी ज़्यादा सॉफ्टन होती है कि क्या ही कहने। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने लिया है टू टेबल स्पून चावल का आटा। ये रंग निखारने का काम करेगा, साथ ही साथ स्किन को ग्लोइंग बनाएगा। अगर फेस पे दाग धब्बे हो रखे हैं उनको भी रिमूव करता है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी मिल्क क्रीम। जब आप घर में दूध गर्म करते हो, दूध ठंडा हो जाए तो ऊपर से क्रीम निकाल लीजिए, उसको अच्छी तरह से स्पून की हेल्प से फेंट लीजिए। बस हमारी मिल्क क्रीम तैयार है। ये हम इसमें वन टेबल स्पून ऐड करेंगे। ये इस फेस पैक का बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है। आपकी स्किन को एकदम बेबी सॉफ्ट बना देता है और रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो दाग धब्बे रिमूव करने का काम भी ये करता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे तकरीबन one tablespoon aloe vera gel. ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, आपकी स्किन के लिए बहुत बेहतर रिजल्ट देता है। अब जो फाइनल इंग्रेडिएंट हम इसमें ऐड करेंगे वो है rose water. Rose water suit नहीं करता है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। इसकी जगह पे आपको फिल्टर्ड वाटर ले लेना है या आप चाहें तो दूध का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक से दो टेबल स्पून रोज़ वाटर लिया है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगता है कि ये पेस्ट थोड़ा सा थिक हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा रोज़ वाटर और ऐड कर सकते हैं। बस हमारा बहुत ही बेहतरीन फेस पैक बनके तैयार होता है। इसको आप फेस पे अप्लाई कर लेंगे। आप ब्रश की हेल्प से कर लीजिए, हाथों से कर सकते हैं या स्पून की हेल्प से भी कर सकते हैं। फेस पे लगा लीजिए, नेक पे लगा लीजिए और तकरीबन 15 मिनट तक आपको ये फेस पे लगे रहने देना है। 15 मिनट में ये हल्का सा सूख जाएगा, तब आप इसको नॉर्मल पानी से वॉश कर लेंगे। उसके बाद का रिजल्ट, सी द मैजिक, क्या कमाल के रिजल्ट हैं। देख सकते हैं स्किन काफ़ी ज़्यादा ग्लोइंग फील हो रही है, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्टन हो गई है और मीन्स ऐसा लग रहा है कि ये मॉइस्चराइजर लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। मीन्स स्किन काफ़ी ज़्यादा हाइड्रेट है। लेकिन हाँ, इस वेदर में मॉइस्चराइज़र बिल्कुल भी स्किप ना करें, वो आपको हर हाल में लगाना है। सो फ्रेंड्स, ये करके देखिएगा और अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं next video में, अपना बहुत ख्याल रखें। Thanks for watching, bye bye.